दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं न्यू टॉपिक जिसका नाम है Matrices. बट ये स्पेशली ये जो लेक्चर्स है ये स्पेशली उन लोगों के लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा जो Telangana State Board से अपनी ग्रेड एलेवेंथ और ट्वेल्थ की पढ़ाई कर कर रहे हैं, ठीक है। और ये स्पेशली ग्रेड एलेवेंथ के लिए डिज़ाइन करके मैं लेक्चर्स बना रहा हूँ उन बच्चों के लिए जो अ, अभी exam आने वाला है ग्रेड एलेवेंथ का, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। उनमें से हमने एक उसमें दो मैथ्स की बुक होती है, एक mathematics वन ए और वन बी होता है। तो वन ए का टॉपिक हम लोग ले रहे हैं यहाँ पे जिसका नाम है Matrices, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग जो कि मैंने पिछले उसका वेटेज देखा हुआ है कि Matrices जो है वो कितने मार्क्स का exam आता है, तो ये 22 मार्क्स इससे इसका जो वेटेज है इस Matrices टॉपिक का 22 मार्क्स है। इनमें तीन types के क्वेश्चन आएँगे, आप यहाँ से देख सकते हैं। V S Q means very short questions आएँगे आपके पास, फिर शॉर्ट आंसर क्वेश्चन आएँगे, फिर L A Q means long answer question आएँगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि वी एस क्यू जो है वो टू क्वेश्चंस आएगा आपका, टू क्वेश्चंस, फिर वन क्वेश्चंस, फिर टू क्वेश्चंस। और जो वेरी शॉर्ट आंसर्स वाले क्वेश्चंस हैं होंगे वो पर क्वेश्चंस दो मार्क्स से होंगे, तो टू इंटू टू करेंगे तो four. And the short answer question जो होंगे वो आपके फोर मार्क के हैं, तो फोर इंटू वन करेंगे four marks. And the two questions जो लॉन्ग आंसर वाले होंगे that is the seven marks, तो सेवन इंटू टू करेंगे तो हमारे हो गए fourteen marks. So if you add this one so total twenty two marks के क्वेश्चंस आने वाले हैं इससे। और अगर मैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करूं तो two plus one four three, three plus two, five question आपको इसमें मिलने वाले हैं, ठीक है ना, इस टॉपिक से। तो ट्वेंटी टू मार्क्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है किसी बच्चे के लिए, ठीक है। तो आ, ये जो वीडियो सीरीज़ हम लोगों ने स्टार्ट अभी हम कर रहे हैं इस चीज़ का, इसमें ध्यान ये रहेगा कि आपकी पूरी मैथ्स को कंप्लीट करा दिया जाए, ठीक है, आपके exam से पहले। तो आपको आ, इसको देखना है और आप अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपन लोग Matrices के बारे में, ठीक है। चलिए चलिए तो अभी हम लोग यहाँ पे मैंने आपके लिए यहाँ पे डिफिनीशन लिख रखी है, पहले एक मैट्रिक्स होती क्या है उसके बारे में, फिर उसके बाद क्वेश्चंस करने करेंगे हम लोग यहाँ पे। डिफिनीशन आप यहाँ दे सकते हैं कि इसको हम लोग बोलते हैं एक rectangular array of symbol along which row and column is called the matrix. For example मान के चलो आपके पास मैंने बोला कि बहुत सारे मेरे पास नंबर है one two three four five six, ऐसे बहुत सारे नंबर है, राइट। अब मैं ये चाह रहा हूँ कि इस सारे नंबर को एक तरीके से अरेंज करा जाए, एक अरेंजमेंट करा जाए। तो ये एक अरेंजमेंट ऐसे लिखा जा सकता है one two three four five six seven eight nine. तो अगर हम लोग किसी भी बहुत सारे स्कैटर्ड नंबर है आपके पास, अगर उसको इस तरीके से अरेंज करते हैं तो इस अरेंजमेंट को हम लोग बोलते हैं मैट्रिक्स। एक ऐसा अरेंजमेंट जिसमें पूरे नंबर को अरेंज करा जाए रो और कॉलम के टर्म्स में तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, मैट्रिक्स बोलेंगे। तो वही यहाँ लिखा गया है यहाँ पे, along with row and column that is called the matrix. Thus a system has, uh, m cross n symbols. मतलब m cross n symbols means what? Here m indicates rows, n indicates column. अब एक एग्जांपल लेते हैं बच्चों, फिर उसके बाद, आ, क्लियर समझ में आएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपको। फॉर एग्जांपल एक जनरलाइज कर रहा हूँ, मान लीजिए let's say it's arrangement here, this is A one one. A one one का मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फिर लिखेंगे A one two means first row second column, similarly one three first row third column. ऐसे करते करते कितने कॉलम है अपने पास, एन कॉलम है, तो it's goes up to one A, A one N. Similarly अगर मैं इसके नीचे आऊँ तो second row first column, second row second column, second row third column and so on, second row N column, like this. Similarly कितने रोज हैं अपने पास, एम रोज हैं, तो ये अप-, अपन लोग यहाँ तक जाएंगे A M one, A M two, A M three and so on up to A M N, A M N. आप यहाँ तक इसको देख सकते हैं अच्छे से, ठीक है। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, ए वन वन इंडिकेट्स कर रहा है यहाँ पे कि first row first column, A one two first row second column, A one three first row third column, A one N first row nth column. इसीलिए तो अगर मैं इस मैट्रिक्स का ये अरेंजमेंट है, इतने सारे नंबर है हमारे पास, इसको अरेंज करने का तरीका हो गया, अगर कॉलम और रो में हमने करा तो ये हो गया। अब अगर मैं इसको ऑर्डर बोलूँ, राइट, अगर मैं इसके ऑर्डर की बात करी जाए, जनरली मैट्रिक्स को कैपिटल लेटर से लिखाते हैं, A B C D capital letter में आप लिख सकते हैं। मान लीजिए मैंने लिखा कोई कैपिटल ए है, that is the name of matrix, इसके अंदर ये सारे एलिमेंट्स होते हैं। अगर मैं इसके ऑर्डर की बात करूं, ऑर्डर इसको लिखेंगे कैसे, ये जो आपने एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाया इसके अंदर हमने इसको लिखेंगे। इसके सबसे पहले लिखा जाता है कितने रो हैं, तो इसके अंदर रो कितने हैं, एम रो हैं, और कितने कॉलम हैं, एन कॉलम है। तो इसको बोलेंगे ये जो मैट्रिक्स ए है इसमें एम रो है, एन कॉलम है, यही इनका ऑर्डर भी कहलाता है। तो ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स अगर कोई बोला जाएगा, means order of a matrix, order of matrix A is M cross N, यही क्या हो जाएगा, एम क्रॉस एन हो जाएगा। वेयर, वेयर बच्चों यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखेंगे, वेयर आपका जो ये A one, A one two, A one three है ना, ये where A one one, A one two, A one three, ये सारे जो नंबर्स हैं आपके, ये सारे आर कॉल्ड एलिमेंट्स। इनको क्या बोलते हैं, are called elements of matrix, elements of matrix बोलते हैं इसको।
Elements of matrix. ये जो भी आपके पास A one, A two, A three ये सारे लिखे गए हैं नंबर्स, इस बॉक्स से ले लिया, मान, मान के चलो यहाँ पे इसको लिखा मैंने, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एलिमेंट्स ऑफ अ मैट्रिक्स बोलेंगे। और अगर कोई ऑर्डर की बात करेगी, कोई भी एक मैट्रिक्स दे रखा है, इसकी कोई ऑर्डर की बात करें तो क्या करना आपको, number of row into number of column करते हैं, like this. Here M rows N column है आपके पास, तो एम क्रॉस एन ऑर्डर की ये मैट्रिक्स हो गई, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ से इसको कभी-कभी हम लोग रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट भी बोलते हैं, ठीक है ना, इसलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रेक्टेंगुलर। रेक्टेंगल में क्या होता है, आप ध्यान से देखिए, अगर मैं रेक्टेंगल की बात करूँ तो रेक्टेंगल में आप देखते हैं, जानते हैं कि लेंथ और विड्थ दोनों अलग-अलग होते हैं, राइट, एल और बी दोनों अलग-अलग होते हैं। उसी तरीके से नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम यहाँ पे अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है ना, अलग-अलग हो सकते हैं, इस, इसलिए इसका नाम हो गया रेक्टेंगुलर एरे। एरे मतलब अरेंजमेंट हो गया यहाँ पे। और कैसे करते हैं, इसमें रो और कॉलम होते हैं अपने पास, और इनके जो ऑर्डर डिसाइड होता है कैसे, एम क्रॉस एन। एम क्या होता है आपका रो, दूसरा क्या होता है कॉलम। अब हम लोग बात करेंगे कि आ, ये हमने जाना कि एक मैट्रिक्स होती क्या है। मैट्रिक्स एक अरेंजमेंट है, रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट है, जिसमें आपके पास रोज और कॉलम भी होते हैं, ठीक है। इसकी ऑर्डर कैसे दिखाएँगे, उनके एलिमेंट्स क्या होते हैं, ये भी हमने देखा। अब बात करेंगे हम लोग इसके types क्या होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद इस पे कुछ न्यूमेरिकल्स करने की कोशिश करेंगे। चलिए, तो अब लिखते हैं हम लोग types ऑफ मैट्रिक्स। चलिए, तो अभी मैंने यहाँ पे लिखा आपके लिए types ऑफ मैट्रिक्स के बारे में। तो फर्स्ट types ऑफ मैट्रिक्स जो यहाँ पे लिखा है आपका इक्वल मैट्रिक्स, जो कि काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे आपके exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो थोड़े ध्यान से समझेंगे कि क्या होता है इक्वल मैट्रिक्स, ठीक है। देखिए, इक्वल मैट्रिक्स कब कहेंगे, two matrix are said to be equal if they have same order and each element of one matrix is equal to the corresponding elements of other matrix. अब ये क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ, मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए आपके पास एक मैट्रिक्स ए है, इसके अंदर कुछ एलिमेंट्स है, मान लेते हैं A one one, A one two, A two one, A two two, general लिया मैंने। अब इसका मैं ऑर्डर अगर लिखना चाहूँ तो इसमें कितने रो हैं बताइए, दो रोज हैं, एक ये वाला एक ये, दो rows and two column, so that's why the order of matrix is two cross two. मान के चलो एक दूसरी मैट्रिक्स है मेरे पास बी, मान लेते हैं B one one, B one two, B two one, B two two. ये भी मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना है, two two, two cross two, क्योंकि ये क्या है आपका, यहाँ से आप देख सकते हैं, या अभी के लिए यही रखते हैं, ठीक है। अगर आपके पास ये दो मैट्रिक्स, कोई जनरल मैट्रिक्स हमने ले लिया यहाँ पे, और इन दोनों मैट्रिक्स को अगर मुझे इक्वल बोलना है, right, if A is equal to B matrix कब बोलेंगे? पहली बात, ये अगर ये कोई भी दो मैट्रिक्स को इक्वल तब बोला जाएगा जब वो दो कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। पहली बात कि they have equal order, they have equal order. Equal order का मतलब क्या हो गया यहाँ से? Number of rows and number of column क्या होने चाहिए? सेम होने चाहिए। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि two cross two, two cross two. और दूसरी बात, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स उसके सेम होने चाहिए, मतलब A one one B one one के इक्वल होने चाहिए, मतलब ए वन वन जो होना चाहिए ए बी वन वन के इक्वल होना चाहिए। फिर ए वन टू इसका फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, उसी तरीके से देखिए फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो B, sorry A one two must be equal to B one two होना चाहिए। सिमिलरली ये इसके इक्वल हो गया, ये वाला इसके इक्वल होना चाहिए, ये वाला इसके इक्वल होना चाहिए। तो अगर यहाँ पे अगर कोई भी दो मैट्रिक्स को अगर आप इक्वल कहना चाहते हैं तो उस मैट्रिक्स को दो कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। पहली कंडीशन की they must have a equal order. Equal order means number of rows and number of column should be same. And another condition is what कि if the corresponding element of first matrix should be same as the other element, uh, other matrix, right? You can see here कि फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का जो एलिमेंट्स है आप यहाँ भी इस मैट्रिक्स का इसके इक्वल होना चाहिए, तभी आप इसको बोलेंगे कि क्या हमारा है ये इक्वल मैट्रिक्स। एक इस पे छोटा सा न्यूमेरिकल कराता हूँ अभी जस्ट आपको, फिर आप देखेंगे कि क्या होने वाला है यहाँ से, ठीक है। चलिए एक न्यूमेरिकल यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ। मान लीजिए एक मैट्रिक्स है आपके पास एक्स वन टू वाई और एक दूसरी मैट्रिक्स मैं लिख रहा हूँ B matrix two one two five. एक मैट्रिक्स मैंने लिखी राइट। अब मुझे ये चेक कर, मुझे मैं ये गिवन ये है, if matrix A is equal to matrix B then find, then find value of, value of X and Y. अगर ये दो मैट्रिक्स आपस में क्या है, इक्वल हैं, तो आप एक्स और वाई की वैल्यू बताइए। अब ये खुद ही दे रखा है इक्वल है, इसका मतलब ये दोनों बातें इसके अंदर लागू हो रही होगी, दोनों means both things whatever it's required for the equal matrix, both are, both terms are applicable here. What are the both terms? First कि उनका ऑर्डर सेम होना चाहिए, दूसरा करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स भी सेम होने चाहिए। चलिए देखते हैं, अगर ये इक्वल है तो इसके ऑर्डर तो आप देख सकते हैं कि two cross two, here also is order is two cross two, means दो रोज टू कॉलम्स हैं। अगर इसके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट सेम है, इसका मतलब इस एक्स को टू के इक्वल होना चाहिए, it means x is equal to two. और ये वन देख ही रहे हैं आप, ये वन, ये वन है ही, ये भी टू है, ये भी टू है, और this y should be equal to five. तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। जब भी आपके पास दिया जाए दो मैट्रिक्स जो आपस में इक्वल हैं तो दो बातें जरूरी होनी चाहिए, उनको सेटिस्फाई होना चाहिए। फर्स्ट थिंग is what कि उनका ऑर्डर सेम होना चाहिए, उनके फर्स्ट एलिमेंट जो मैट्रिक्स है उसके जो एलिमेंट्स हैं उसी के ठीक करस्पॉन्डिंग दूसरे मैट्रिक्स का एलिमेंट भी सेम होना चाहिए। अगर ये दो चीज़ें सेटिस्फाई करती है तो तब बोलेंगे हम लोग क्या कि वो हमारी मैट्रिक्स इक्वल है। अब दूसरे टाइप की मैट्रिक्स आती है जिसका नाम है कॉलम मैट्रिक्स। तो कॉलम मैट्रिक्स मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। कॉलम मैट्रिक्स का मतलब ये होता है बच्चों, एक ऐसी मैट्रिक्स जिसके पास a matrix which have a single column matrix, single column होना चाहिए। अगर कोई भी एक मैट्रिक्स है जिसके पास सिर्फ एक ही कॉलम मैट्रिक्स है, कॉलम है सिर्फ एक ही कॉलम, रो की बात नहीं बोल रहा हूं, एक कॉलम की बात कर रहा हूं, रो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, डजंट मैटर। अभी मैं बता रहा हूं आपको, अ मैट्रिक्स, यहां पे लिख रहा हूं मैं, a matrix having, having single column, a matrix having single column is called, is called column matrix, is called the column matrix. क्या मैंने बोला, इसका मतलब क्या है समझते हैं, राइट। एक मान के चलिए, एग्जाम्पल के लिए लिखते हैं, राइट। एक कोई मैट्रिक्स है वन टू थ्री, अगर आप यहां से देखेंगे तो इसके कॉलम कितने, एक ही कॉलम है, right, one column, but row कितने हैं यहाँ पे, थ्री रोज हैं। तो अगर मैं पूछूं कि इसकी ऑर्डर क्या हुई बताइए, तो ऑर्डर के लिए सबसे पहले क्या लिखते हैं, रोज लिखते हैं। तो कितने रो हैं, वन टू थ्री, तो answer is three cross one, this is the order of matrix. But एक ऐसी मैट्रिक्स जिसके पास सिर्फ एक ही कॉलम हो, उसी मैट्रिक्स को हम लोग कॉलम मैट्रिक्स बोलते हैं। एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए बी है वन टू जीरो फोर। अब बताओ इसके अंदर कितने कॉलम है, एक ही कॉलम है, आप देख सकते हैं यहाँ से, बट इसके अंदर रो कितने हैं, फोर रोज है, वन टू थ्री फोर। तो इसके फर्स्ट क्या लिखते हैं, रोज, तो फोर क्रॉस वन, ये इसकी ऑर्डर हो गई, ठीक है। तो एक ऐसे मैट्रिक्स जिसके अंदर सिंगल एक ही सिर्फ कॉलम हो, वन कॉलम, सिंगल कॉलम, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, कॉलम मैट्रिक्स। एक और एग्जांपल लिख रहा हूं, देखिए मान लीजिए एक सी मैट्रिक्स लिखा मैंने वन टू जीरो थ्री, क्या ये कॉलम मैट्रिक्स है? नहीं है कॉलम, क्योंकि इसके अंदर दो कॉलम आ गए, राइट, वन टू। तो ये कॉलम मैट्रिक्स का एग्जाम्पल नहीं है, ठीक है ना। कॉलम मैट्रिक्स होने के लिए आपके पास सिर्फ एक ही कॉलम होना चाहिए। अब बात करते हैं अपन लोग, दूसरा बात करते हैं यहाँ से, कॉलम मैट्रिक्स हो गई। अब next that is the row matrix. अगर आप ध्यान से देखें रो मैट्रिक्स सिमिलर उसी तरीके से आप बोल सकते हैं कि a matrix having, a matrix having single rows, single row is called same thing, means row matrix, right? A matrix having single row is called the row matrix. फिर से ध्यान समझेंगे, अब यहाँ रो की बात करी जा रही, कॉलम एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, राइट। जैसे एक एग्जांपल इसका भी मैं दूं आपको, मान लीजिए एक कोई मैट्रिक्स ए है वन टू थ्री फोर, One two three four, comma नहीं लगाते बच्चों, ठीक है ना। थोड़ा सा इसके एलिमेंट, हर एक एलिमेंट में थोड़ा गैप आप दे सकते हैं। आप इस तरीके से कॉमा नहीं लगाएंगे, यहाँ पे कॉमा नहीं लगाएंगे, ठीक है ना, कॉमा नहीं लगाते यहाँ पे, थोड़ा गैप हर एक दो एलिमेंट के बीच में एक, अ, गैप दे दीजिए, राइट, बट कॉमा नहीं यूज करेंगे। अब ये क्या कहलाएगा, ये एक आपका रो मैट्रिक्स है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर रो कितने हैं, एक रो है आपके पास, कॉलम कितने हैं, फोर। तो इसके अगर ऑर्डर लिखी जाए तो वन क्रॉस फोर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, वन क्रॉस फोर। तो ये एग्जाम्पल हो गया कि इसका रो मैट्रिक्स का। अब बात करते हैं अपन लोग स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्वायर मैट्रिक्स, अच्छा स्क्वायर मैट्रिक्स समझने से पहले समझते हैं थोड़ा सा मैट्रिक्स को। मैंने क्या बताया था, मैट्रिक्स एक रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट होता है, मीन्स जिसमें आपका नंबर ऑफ रोज और number of column different different होते हैं। लेकिन एक ऐसी मैट्रिक्स क्या हो जब उसके नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम दोनों क्या हो जाए, सेम हो जाए। एक ऐसी मैट्रिक्स जिसके नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम सेम हो जाए, उसी मैट्रिक्स को हम लोग स्क्वायर मैट्रिक्स बोलते हैं। जैसे लाइक, uh, इन स्क्वायर लेंथ और breadth both are equal, then we can say that कि that is the square. Same thing in case of, uh, square matrix also. A matrix is said to be square matrix when it has, uh, same number of rows and same number of column. उसको समझते हैं यहाँ पे। A matrix, a matrix having, a matrix having same number of rows, same number of rows and column, same rows and column. For example, अगर आप इसको शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, number of rows, number of rows is equal to number of column. अगर नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम दोनों आपस में क्या है, सेम है, तभी हम लोग बोलेंगे वो मैट्रिक्स क्या कहलाएगी, हमारी स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाएगी। जैसे कि एग्जांपल के लिखता हूं मैं यहाँ पे, देखिए मान के चलिए आपके पास कोई मैट्रिक्स है वन टू थ्री फोर, इसके ऑर्डर बताइए, इसके रो कितने हैं, दो रो हैं, टू कॉलम्स हैं, तो टू क्रॉस टू। यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम दोनों क्या है, सेम है, तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे, स्क्वायर मैट्रिक्स। एक और एग्जांपल बताता हूँ मैं आपको, एक और एग्जांपल देखिए, अगर इसका एग्जांपल लिखूं मैं, मान लीजिए one two three four five six seven eight nine. अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ से देख स-, देख सकते हैं थ्री रोज हैं आपके पास, थ्री कॉलम है आपके पास, ठीक है। तो इसकी ऑर्डर क्या होगी, three cross three, three cross three हो गई, ठीक है। तो ये सारे कुछ एग्जाम्पल्स हमने देखे। इक्वल मैट्रिक्स क्या होता है, very very important, and square matrix. अभी तक के फोर types ऑफ मैट्रिक्स में दो मैट्रिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक आपका इक्वल मैट्रिक्स, दूसरी आपकी स्क्वायर मैट्रिक्स। क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि, अ, स्क्वायर मैट्रिक्स होगा तभी डिटर्मिनेंट में इसका यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो अभी मैं, अ, जैसे जैसे टॉपिक आएगा जरूर बताऊंगा, बट इक्वल मैट्रिक्स तब बोलेंगे जब दो मैट्रिक्स उनका ऑर्डर सेम हो और उनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट सेम होनी चाहिए।
और स्क्वायर मैट्रिक्स बोलने का मतलब ये है आप स्क्वायर से रिलेट कर पाएंगे कि स्क्वायर में सारे साइड्स इक्वल होते हैं। Similarly in case of square matrix when the number of rows and number of columns are same of any matrix, कोई भी मैट्रिक्स हो अगर उसके नंबर ऑफ रोज और number of columns are equal, तो उस types के मैट्रिक्स को हम लोग स्क्वायर मैट्रिक्स यहाँ पे बोल सकते हैं। यहाँ पे मैंने एग्जांपल भी बताया। अब कुछ इस पे, अ, जो फोर types के मैंने, अ, आपको Matrices बताई, इस पे मैं कुछ क्वेश्चन लिख रहा हूँ आपके लिए और इस पे प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। चलिए चलिए यहाँ पे मैंने आपके लिए तीन क्वेश्चन लिखा है और कोशिश करूँगा कि पूरी कॉन्सेप्ट बता दूँ ताकि आपको, अ, जब भी क्वेश्चंस मिले इस टॉपिक पे आप आसानी से इसको कर सकते हैं, क्योंकि, अ, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं करा सकता, बट कोशिश ये कर रहा हूँ कि इस पे जितने भी क्वेश्चंस, अ, मतलब हो सकते हैं वो मैं कराने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे। आइए देखते हैं हम लोग पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन अगर आप यहाँ से देखेंगे तो क्या बोला जा रहा है कि अगर if x plus y means basically one matrix is equal to the another matrix, तो find the value of x y z w. इसका मतलब ये ऑलरेडी नोन है कि ये इसका जो ऑर्डर होगा must be equal to this matrix के ऑर्डर के इक्वल होगा एंड इसके जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट होंगे इन इस मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट के इक्वल होंगे, ठीक है, ये नोन है, ठीक है। अब आते हैं इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं आंसर्स कर रहा हूँ वन बाय वन। तो आंसर ऑफ फर्स्ट क्वेश्चंस, अगर मैं पहले क्वेश्चंस की बात करूँ इसका आंसर लिखने की कोशिश करते हैं। अगर ये दोनों मैट्रिक्स आपस में इक्वल हैं बच्चों, इसका मतलब इसके जो इंडिविजुअल मीन्स, uh, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट होंगे, ये वाली एलिमेंट इसके इक्वल हो जाएगी। इसका मतलब आप लिख सकते हैं कि x plus y must be equal to four, ठीक बात है। और ये भी देखोगे आप, देखो ये भी इक्वल होगा किसके, जीरो के, एंड आप बोल सकते हैं कि x minus y is equal to zero भी बोल सकते हैं। अच्छा, अब मैं पहले इन्हीं दोनों को सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है। अगर आप यहाँ से ध्यान से देखोगे तो x की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से y, x is equal to y, और इस x is equal to y अगर आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते हैं तो क्या आएगा, x के ज-, y की जगह पे मैं x रख देता हूँ तो आपके मिलेगा four, that is two x is equal to four, x की वैल्यू कितनी होगी टू। जैसे x की वैल्यू टू हो गई, इसका मतलब y भी कितना हो जाएगा आपका टू, क्योंकि x और y आपस में दोनों क्या हैं, इक्वल हैं। तो x और y की वैल्यू तो हमने निकाल ली। उसी तरीके से अगर मैं बात करूं, इसको इक्वेट करते हैं, राइट, अगर मैं इस इन, इनको इक्वेट करूं तो ये टू एक्स प्लस जेड जो है ये किसके इक्वल होगा, ये देखो आप ध्यान से देखो, ये फर्स्ट रो का सेकेंड एलिमेंट है, तो यहाँ से देखिए फर्स्ट रो का सेकेंड एलिमेंट क्या है, सेवन, तो ये इक्वल टू होगा सेवन के। अब ध्यान से देखिए x की वैल्यू अभी हमने निकाली कितनी, दो, यहाँ पे टू निकाल लिए, तो इसको पुट कर देते हैं टू प्लस जेड सेवन, तो टू टू जा four plus z is equal to seven, तो जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, seven minus four that is the three हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन माइनस फोर थ्री हो जाएगी। अब फिर नेक्स्ट बात करते हैं, इस वाले की बात करते हैं, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, तो सेकेंड रो सेकेंड कॉलम किसके इक्वल है, टेन के इक्वल है, इसको भी कर लो, two z plus w is equal to ten.
अब z की वैल्यू हमने निकाल रखी है थ्री, तो टू इंटू थ्री हो जाएगी plus w is equal to ten, इसका मतलब हो गया six plus w is equal to ten, तो w की वैल्यू हो जाएगी टेन माइनस का सिक्स, ये आपको हो जाएगा फोर। तो एक्स वाई जेड डब्ल्यू की वैल्यू इस तरीके से आप यहाँ से निकाल सकते हैं। कुछ भी नहीं करा हमने, बस खाली दे, ये ऑलरेडी दे रखा था कि ये हमारे क्या है, ये इक्वल मैट्रिक्स है, तो हमने सिर्फ हर एक मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को, दोनों मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को हमने इक्वेट करा और वहां से सारी वैल्यू वन बाय वन हमने निकाल ली। चलिए अभी मैं आपको सेकेंड क्वेश्चंस करके दिखाता हूं कि कैसे इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखिए सेकेंड क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन को इरेज कर देता हूं क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन ऑलरेडी हो गया हमारा। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, सॉरी ये x माइनस थ्री है। सेकेंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए इसका आंसर ये ऊपर ही मैं सॉल्व कर देता हूं इसके आंसर ऑफ सेकेंड क्वेश्चन। अगर आप ध्यान से देखेंगे x माइनस थ्री किसके इक्वल होगा, फाइव के इक्वल होगा, तो आप लिख सकते हैं कि x minus three must be equal to five. यहां से आप देखो ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, इसका भी फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम होगा, करस्पॉन्डिंग का मतलब यही होता है इसके अलोंग दूसरे मैट्रिक्स में चेक करेंगे तो x की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी फाइव, ये थ्री उधर जाएगा तो प्लस का three, x is equal to eight हो जाएगी, x is equal to कितनी हो जाएगी एट। सिमिलरली अगर मैं बात करूँ इसको इक्वेट करूँ तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, टू के इक्वल हो जाएगा, तो इसको भी इक्वेट कर दीजिए, टू वाई माइनस का eight must be equal to two, तो two y is equal to कितना हो गया टेन, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, इसका मतलब बच्चों हो गया यहाँ से कि y की वैल्यू कितनी हो जाएगी फाइव, y की वैल्यू कितनी हो जाएगी फाइव। X भी निकाल लिया हमने, y भी निकाल लिया। अब इसको इक्वेट करिए z minus, uh, z plus two को, तो z plus two must be equal to minus का टू। अब यहाँ से क्या होगा, ये माइनस टू है ही, ये प्लस टू अगर रा-, राइट साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, it means z is equal to minus का फोर। उसके बाद ये वाले एलिमेंट्स इसके साथ इक्वेट करिए तो ये निकाल लेंगे अपन लोग, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी six, six is equal to a minus four, इस फोर को आप इधर ले आओ, six plus four that is the a, it becomes ten, a की वैल्यू कितनी होगी टेन। तो यहाँ से हमने सारी वैल्यू निकाल ली सारे वेरिएबल की, एक्स वाई, जेड और ए। यहाँ पे तीन अननोन थे आपके पास, हमारे चार अननोन थे, X Y Z and A. यहाँ से ऑल फोर अननोन की value we have already must find. And how to find, it's very simple. I told you it's already given कि these two matrix are a, uh, equal matrix. तो यहाँ पे सिंपल होगा, corresponding element should be equal, उसको इक्वेट करिए and then you can get the one by one all the, uh, variables values. ठीक है, चलिए इसी कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हैं और सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करते हैं बच्चों।
चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोला देखो। अच्छा सबसे पहले ये बताइए क्वेश्चन नंबर थ्री का, ये जो मैट्रिक्स है इसकी ऑर्डर क्या है? Order of this matrix is what? Three cross three. Order of this matrix is three cross three and इस मैट्रिक्स का भी ऑर्डर क्या है? थ्री क्रॉस थ्री ही है, आप देख सकते हैं, three rows three column. By the way, no need to check because already it's given कि these two matrix are equal, but for our, uh, knowledge purpose, uh, I'm asking a questions कि, uh, इसके ऑर्डर क्या होंगे, ठीक है। बट ऑलरेडी इट्स गिवन कि these two matrix are equal, तो directly you can use the, uh, formulas and concepts here to solve the या to find the value of this unknown parameters. चलिए अगर मैं इसको इक्वेट करूंगा तो ये किसके इक्वल होगा? वन के इक्वल होगा। इसका मतलब x minus one must be equal to one, that is x की वैल्यू कितनी हो जाएगी? टू हो जाएगी। अब देखो ये यहाँ से ये वेरिएबल आ रहा है फाइव माइनस वाई, तो five minus y should be equal to three. तो अगर मैं इसको इक्वेट करता हूँ five minus y is equal to three, तो अब क्या करेंगे, इस वाई को आप राइट साइड भेजो और थ्री को आप लेफ्ट साइड भेज लीजिए। तो five minus three is equal to y, that is the two becomes means y is equal to two. Next अगर आप इसकी वैल्यू की बात करेंगे, this must be equal to four, तो आप इसको भी इक्वेट कर लीजिए, z minus one equal to four, तो z की वैल्यू कितनी हो जाएगी? फाइव। उस तरीके से एक और ये बच गया, एक और वेरिएबल बचा आपका a minus five, a minus five is equal to zero, तो a की वैल्यू कितनी होगी आपकी? फाइव हो गई। इस तरीके से हमने सारे वेरिएबल्स की वैल्यू निकालने की कोशिश करी और यहाँ पे देख सकते हैं। एक दो क्वेश्चन और लेता हूँ और उसको फिर बाइंड करेंगे हम लोग इक्वल मैट्रिक्स के ऊपर को, ठीक है। चलिए चलिए देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि for what value of x and y कि ये दोनों मैट्रिक्स क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, right. For what value of, uh, x and y matrix A is, matrix A and B are equal, ठीक है। ए की, uh, मीन्स एक्स और वाई की क्या वैल्यू रखी जाए कि this both matrix should equal. चलो देखते हैं, अगर ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल होते हैं इसका मतलब it means their corresponding element should be equal. Okay, this should be equal to this one. देख, रख के देखते हैं यहाँ पे two x plus one is equal to x plus three. X x को, uh, one side you can just, uh, collect it, so ये minus x three minus one, तो two x minus one, uh, two x, uh, two x minus x that is the x, और three minus one that is the two, तो x value is what two. ठीक बात है यहाँ तक। And what about y, Look at y here, right. तो अगर मैं y की बात करूँ तो three y is equal to y square plus two. अब क्वेश्चन अराइज हो सकता है सर यहाँ भी y है, आप इसको भी लेके देख सकते हैं, आंसर आपका सेम ही आएगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको उधर लेके जाता हूँ तो y square minus three y plus का two is equal to zero. अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम लोग को स्प्लिट करना होगा मिडिल टर्म्स को, राइट। तो how to split the middle terms, देखिए इसको लिखेंगे थ्री वाई प्लस का वाई प्लस का टू, राइट। नहीं नहीं ये नहीं लिखेंगे, इसको लिखेंगे टू वाई माइनस का y plus two is equal to zero. अब यहाँ से आप लिखिए y कॉमन ले लीजिए, फर्स्ट टू टर्म में से y you can take a common, so y minus two here, and यहाँ से माइनस वन कॉमन लिया आपने, y minus two is equal to zero. तो ये आपका हुआ y minus one and another हुआ y minus two is equal to zero. y की वैल्यू वन और y की वैल्यू टू आएगी, आप देख सकते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि अगर इस टाइप से भी क्वेश्चन दिया जाए कि x और वैल्यू की वैल्यू बताओ इस x और y वेरिएबल्स की, जब ये दो मैट्रिक्स आपस में क्या हो, इक्वल हो, तो पिछले वाला कॉन्सेप्ट हमने देखा था, वो कुछ भी हो सकता है, इनिशियल ऑफ क्वाड्रेटिक के जगह पे वो क्यूबिक इक्वेशन भी हो सकते हैं, बाई क्वाड्रेटिक भी हो सकते हैं, बड़े-बड़े पॉलिनॉमियल भी हो सकते हैं। तो आप इतना एक्सपेक्ट मैं कर सकता हूँ कि आप सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये कुछ हमारे इक्वल मैट्रिक्स के ऊपर क्वेश्चन थे जो कि आपके exam में मोर फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, ठीक है। अब मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कुछ और types के मैट्रिक्स के बारे में आपको बताऊँ, फिर अपने पास ज़्यादा कंटेंट हो जाने की वजह से हम लोग क्वेश्चंस को भी ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट को भी सॉल्व कर पाएंगे। अभी तक तो हमने ये सिर्फ सीखा कि मैट्रिक्स होती क्या है और चार टाइप के मैट्रिक्स के बारे में हमने देखा, ठीक है, उन पर कुछ न्यूमेरिकल जानने की कोशिश करी। अब बात करते हैं थोड़े कुछ और types के मैट्रिक्स के बारे में, फिर जब एक थोड़ा और बेस तैयार हो जाएगा तो फिर मैं और क्वेश्चंस कराऊंगा आपको, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद अच्छा पहले एक चीज़ और बता दूं आपको। मान लीजिए आपके पास ये स्क्वायर मैट्रिक्स थी बच्चों, राइट, स्क्वायर मैट्रिक्स है। तो स्क्वायर मैट्रिक्स में क्या था, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम इक्वल थे। मान के चलिए one two three four five six one three eight, ठीक है, ये एक स्क्वायर मैट्रिक्स है ना, आप देख सकते हैं क्यों इसके पास तीन रोज हैं और तीन कॉलम है, ठीक है। लेकिन अगर कोई भी अगर स्क्वायर की बात करें, मान लीजिए मैं एक स्क्वायर शेप लेता हूँ, ठीक है, एक स्क्वायर शेप ले लिया मैंने, ये आपका एक स्क्वायर है, आप रेक्टेंगल नहीं समझेंगे इसको, ठीक है, दिस इज योर स्क्वायर, ये आपका क्या है, स्क्वायर शेप है। तो इस स्क्वायर में कितने डायगोनल हो सकते हैं बताओ आप? इसमें दो डायगोनल हो सकते हैं, एक तो ये डायगोनल आपका हुआ और एक इसके दो डायगोनल हो गए, दो डायगोनल हो गए। उसी तरीके से अगर आप इसमें देखेंगे तो अगर आप लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हो, किधर, लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं, मतलब ये इधर से, ये वन दिस वन, एक तो डायगोनल ये आपका हुआ और एक यहाँ से देखो आप, एक डायगोनल आपके ये हुए, दो डायगोनल हुए बच्चों। तो आपके जो ये डायगोनल है, आप ध्यान से समझेंगे इस चीज़ को, वन फाइव एट, फिर से समझिए, टू डायगोनल आपके हुए, डायगोनल वन, अगर मैं डायगोनल वन की बात करूँ तो इसके एलिमेंट्स क्या क्या हैं देखिए, वन फाइव एट। डायगोनल टू की मैं बात करूँ, डायगोनल टू की बात करूँ तो इसके अंदर एलिमेंट क्या है आप देखें, आ, मैं अगर बॉटम टू टॉप की तरफ जाऊँ, थ्री फाइव वन, ये सारे कुछ एलिमेंट्स हैं। तो अगर इस एलिमेंट की मैं बात करूँ तो डायगोनल वन को हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल, ध्यान रखेंगे, this is called the principal diagonals, principal diagonal और लीडिंग डायगोनल बोलते हैं, ठीक है ना, leading diagonals, that is very very important, right. अभी कुछ और types के मैं कराता हूँ आपको, इनमें इनका बहुत ज़्यादा रोल है। तो ये आपका जो वन फाइव एट वाले जो डायगोनल है, ये वाले जो एलिमेंट है आप देख रहे होंगे, इसको हम लोग बोलेंगे प्रिंसिपल डायगोनल और द लीडिंग डायगोनल। लेकिन ये जो है इसको बोलते हैं एंटी डायगोनल। क्या बोलते हैं इसको? एंटी डायगोनल, एंटी डायगोनल। तो ये उतने काम का नहीं है, बट अपने काम का जो है ज़्यादातर यूज़ करने वाला जो डायगोनल है, that is the principal diagonal और लीडिंग डायगोनल। ये चीज़ें, ये वाली चीज़ें इसको थोड़ा ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये एक नोट था जो मैंने, आ, मैं चाहा आपको बता दूँ। अब मैं आपसे अगर बात करूँ कि, आ, नेक्स्ट types के जो मैट्रिक्स होते हैं, जैसे मान लीजिए मैं आपसे बोलूं कि what is the diagonal matrix, diagonal matrix क्या होती है, ठीक है ना। तो समझते हैं आप, देखिए डायगोनल मैट्रिक्स क्या होती है, राइट। तो डायगोनल मैट्रिक्स होने के लिए, अ, फिर से दो बातों का होना बहुत ज़रूरी है। पहली बात, matrix should be square matrix. पहली बात तो यही होगा, matrix should be square, should be square matrix. पहली प्री रिक्विसाइट जो कंडीशन है आपके पास, दैट इज कि आपकी जो मैट्रिक्स होनी चाहिए वो स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए। So that's why we can mention here कि it's a square matrix. First point ये होना चाहिए, किसी भी डायगोनल, किसी मैट्रिक्स को अगर डायगोनल मैट्रिक्स होना है तो पहला जो, अ, आपका जो कंडीशन होना चाहिए कि वो मैट्रिक्स जो होनी चाहिए वो स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए, ठीक है। सेकेंड अगर मैं बात करूँ, all elements, all elements except, all element except the leading diagonals, except the leading diagonals, except the leading diagonals are zero. All element except the leading diagonal are zero होने चाहिए, ठीक है ना। सारे elements except the leading diagonals are zero. फिर से समझेंगे, दो बातें होनी चाहिए। मान के चलिए मैं इसका अगर मैं आपसे एग्जांपल बोलूं तो एक मैट्रिक्स मैंने लिखा यहाँ पे, पहले तो वो स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए, मतलब नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम इक्वल होने चाहिए। तो मान के चलो मैं two zero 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 three two टू नहीं होगा, जीरो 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 फाइव, ये लिखा मैंने। तो इसकी जो लीडिंग डायगोनल है देख सकते हैं आप, लीडिंग डायगोनल ये है आपका, लीडिंग डायगोनल ये है, इनके अलावा सारे के सारे एलिमेंट क्या होने चाहिए, जीरो होने चाहिए। आप यही मैंने लिखा। पहली बात कि ये मैट्रिक्स होनी चाहिए आपकी स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए, तो आप देख सकते हैं इसका जो ऑर्डर है आपका थ्री क्रॉस थ्री है। और जो लीडिंग एलिमेंट होने चाहिए या लीडिंग डायगोनल जो है आपके पास, उस लीडिंग डायगोनल के सारे एलिमेंट क्या होने चाहिए, जीरो होने चाहिए। मतलब sorry sorry except the leading diagonals other element of that matrix should be zero. देखो ये आपका टू थ्री फाइव ये है और इनके अलावा जो भी एलिमेंट बच गए वो नॉन लीडिंग, अ, डायगोनल एलिमेंट हैं, वो सारे के सारे क्या होंगे, जीरो। तो इसी को हम लोग बोलते हैं डायगोनल मैट्रिक्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, डायगोनल मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है, ओके। तो ये दो कंडीशन ये ध्यान रखेंगे डायगोनल मैट्रिक्स। अब अगर मैं इसी के बाद आपसे बात करूं that is the scalar matrix, scalar matrix फिर से समझिए, तो स्केलर मैट्रिक्स के होने के लिए फिर से बात क्या होनी चाहिए कि matrix should be diagonal matrix. पहली बात ये होनी चाहिए कि जो आपकी मैट्रिक्स होनी चाहिए वो पहली कंडीशन ये बोल रही है कि वो डायगोनल मैट्रिक्स होनी चाहिए, पहली बात। तो डायगोनल वर्ड जैसे ही मैंने बोल दिया तो इसका मतलब क्या है कि वो स्क्वायर मैट्रिक्स होगा और उसका जो लीडिंग डायगोनल है उसके सारे, आ, उस लीडिंग डायगोनल के एलिमेंट को छोड़ के उसके अलावा जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो दैट शुड बी जीरो। तो मैं यहाँ पर लिख दूँ डायगोनल एलिमेंट्स, आ, मैट्रिक्स का मतलब वही हो गया, आप समझ रहे हैं यहाँ जैसे यहाँ पे एक्सप्लेन करा है। दूसरा कंडीशन क्या इसको बोलता है, फर्स्ट कंडीशन तो यहाँ होगी और दूसरा एलिमेंट ये बोलता है कि जो लीडिंग डायगोनल है उसके सारे एलिमेंट इक्वल होने चाहिए। It means elements of, elements of leading diagonal, leading diagonal या principal diagonal, elements of leading diagonals are equal, are equal. ये क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। Element of leading diagonals are equal. देखो डायगोनल मैट्रिक्स में जो, अ, लीडिंग डायगोनल है उनके एलिमेंट इक्वल हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि वो इक्वल होने ही चाहिए। लेकिन अगर आप स्क्वायर मैट्रिक्स की बात करेंगे तो स्क्वायर मैट्रिक्स में वो डायगोनल तो होना चाहिए। डायगोनल होने का मतलब कि other than means except the, uh, leading diagonal सारे एलिमेंट जीरो होने चाहिए। उसके साथ साथ डायगोनल एलिमेंट्स का जो एलिमेंट्स होने चाहिए वो भी सारे इक्वल होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल देखिए, समझते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल मान लो ए है वन जीरो जीरो वन नहीं लेते हैं, ले लेते हैं two zero two zero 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 two. आप ध्यान दीजिए ये तो डायगोनल मैट्रिक्स है ही, लेकिन इसके साथ साथ इसके जो डायगोनल के एलिमेंट हैं वो सारे के सारे क्या हैं यहाँ पे इक्वल हैं। देखिए सारे के सारे टू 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 हैं। इस types के मैट्रिक्स को बोलते हैं हम लोग स्केलर मैट्रिक्स। वेरी माइन्यूट सा डिफरेंस है बच्चों, यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं। डायगोनल मैट्रिक्स में ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि जो लीडिंग, अ, डायगोनल है उसके सारे एलिमेंट इक्वल होने ही चाहिए, लेकिन इसमें रिस्ट्रिक्शन है कि उसको इक्वल ही होना चाहिए, अदरवाइज ये स्केलर मैट्रिक्स नहीं होगी। ठीक है ना, आप समझ रहे हैं। और ये तो स्क्वायर होना चाहिए ही चाहिए, इसलिए मैंने आपको शुरू में ही बताया कि वो मैट्रिक्स आपकी स्क्वायर होनी ही चाहिए। अब इसके बाद, अ, आपका डायगोनल मैट्रिक्स देखा हमने, और उसके बाद हमने देखा यहाँ से आपका स्केलर मैट्रिक्स। अब मैं आपको बताता हूँ एक और दूसरे types की मैट्रिक्स जो कि मोर फ्रिक्वेंटली हमें, अ, न्यूमेरिकल करने में काम आने वाली है। ठीक है, उस मैट्रिक्स का नाम है बेटा, यहाँ देखेंगे, that is called the unit matrix. इसको बोलते हैं या तो यूनिट मैट्रिक्स आप बोल सकते हैं और आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और आइडेंटिटी मैट्रिक्स, या तो आप इसको यूनिट मैट्रिक्स बोलेंगे या तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बोलेंगे। देखो आइडेंटिटी वर्ड जैसे मैं बोलता हूँ it means it should be one. Identity जैसे भी बोला तो कहीं ना कहीं वन हमारे दिमाग में आता है, लेकिन वन कहाँ पे होगा कैसे होगा उसको समझते हैं। ठीक है, तो पहले मैं इसका डिफिनीशन लिखता हूँ फिर आपको बताता हूँ। ठीक है, तो पहली बात इसके लिए भी कंडीशन ये है कि अ डायगोनल मैट्रिक्स, ये भी जो मैट्रिक्स होनी चाहिए वो भी डायगोनल होनी चाहिए। A diagonal matrix of order n, matrix of order n cross n, n cross n diagonal matrix, आपका क्या होता है स्क्वायर मैट्रिक्स, उसके मतलब नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम सेम होते हैं, इसलिए मैंने एन क्रॉस एन लिया। जनरली एन ही क्यों लिया, क्योंकि हमने अपने जनरल नोटेशन में एम को कॉलम बताया था और एन को क्या बताया था, रो बताया था। ठीक है, तो हमने एम क्रॉस एम भी ले सकते हैं, एन क्रॉस एन भी ले सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। अब matrix, diagonal matrix of order n which has, which has unity of, means which has unit element, you can say that, which has unit element, unit element of, which has unit element at unit element in principal diagonal लिख सकते हैं आप, in leading diagonals, right, in leading diagonal। ये ध्यान समझेंगे। इसका मतलब क्या है, जैसे मान के चलो मुझे लिखा, लिखना है टू क्रॉस टू की एक आइडेंटिटी बनानी है, राइट, और इसको डिनोट करते हैं हम लोग आई से, इसे दिखाएँगे आई से, तो इसको दिखाएँगे कैसे टू क्रॉस टू की, तो मैं आई टू क्रॉस टू लिखूँगा। ठीक है, इसका मतलब क्या है, इसके जो लीडिंग एलिमेंट्स होंगे, लीडिंग डायगोनल के एलिमेंट होंगे, वो वन कंपलसरी कि वो उसको यूनिट ही होना चाहिए, वन ही वन होना चाहिए। ठीक है, देख सकते हैं आप, ये टू क्रॉस टू की आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन गई हमारी। अगर मैं बात करूँ identity matrix of three cross three.